समझेंगे। पहला क्वेश्चन दिया, 20 सेमी फोकस दूरी वाले उत्तल दर्पण के सामने 20 सेमी की दूरी पर स्थित वस्तु का प्रतिबिंब बनता है। अब यहाँ पर प्रतिबिंब कहाँ पे बनता है? 20 सेमी फोकस दूरी है और 20 सेमी के पर रखा वस्तु है तो उसका प्रतिबिंब कहाँ पे बनेगा? तो सबसे पहले लिखेंगे एफ बराबर 20 सेमी। यह उत्तल दर्पण है तो उत्तल दर्पण में एफ का मान प्लस होता है, यू का मान माइनस होगा, 20 सेमी हो जाएगा। वस्तु को दूरी कितना दिया है? यू बराबर माइनस बीस सेमी हो जाएगा। भी बराबर प्रश्नवाचक है, भी बराबर प्रश्न में पूछा जा रहा है। तो दर्पण का सूत्र होता है एक बटा भी प्लस एक बटा यू बराबर एक बटा एफ होता है, सूत्र होता है। एक बटा भी उतर जाएगा, प्लस हो जाएगा एक बटा यू, यू का मान माइनस बीस दिया गया बराबर एक बटा बीस, प्लस माइनस मिलेगा तो माइनस हो जाएगा, एक बट्टा बीस हो जाएगा। यह माइनस को जब पक्षांतर करेंगे तो प्लस एक बट्टा बीस हो जाएगा। अब यहाँ दोनों का हर देख लीजिए आपस में क्या है, बराबर हैं। बीस बीस नीचे बीस उतर जाएगा और एक एक जोड़ेंगे तो क्या होगा, दो हो जाएगा। अब दो से दो एक का नम दो, दो से बीस को काटेंगे तो एक बट्टा दस हो जाएगा। अब इसका उल्टा करेंगे, भी बटा एक हो जाएगा तो भी बटा एक इधर उल्टा करेंगे तो दस बटा एक हो जाएगा। यहाँ एक से भाग करेंगे, यहाँ भी एक से भाग करेंगे तो भी बराबर क्या आ गया, दस सेमी आ गया। अब ये दस सेमी जो प्लस में जब आएगा तो कहाँ पे बनेगा, तो लिखेंगे दस सेमी दूरी पर दर्पण के पीछे बनेगा। अब दर्पण के पीछे क्यों बनेगा, क्योंकि यह प्लस में है तो प्लस जब आता है तो दर्पण के पीछे बनता है, माइनस आता है तो दर्पण के आगे बनता है। दूसरा प्रश्न है, प्रिज्म में श्वेत प्रकाश के किरण के गुजरने पर सबसे अधिक विचलन होता है। जब प्रिज्म में श्वेत प्रकाश की किरण को गुजारते हैं तो उसमें सात रंग की पट्टी दिखाई देती है। उसमें बताना है सबसे अधिक विचलन किस रंग का होता है, लाल रंग का, पीले रंग का, हरे रंग का, बैंगनी रंग का। तो याद रखेंगे इसमें बैंगनी रंग का विचलन जो होता है सबसे अधिक होता है। इसमें चौथा ऑप्शन जो है क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया गया, वैद्युत जनित्र में रूपांतरण होता है। वैद्युत जनरेटर जो होता है इसमें कौन किसमें रूपांतरित करता है? वैद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में, यांत्रिक ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में, यांत्रिक ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में, रासायनिक ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में। तो याद रखिए वैद्युत जो जनित्र होता है वह यांत्रिक ऊर्जा से वैद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करता है। इसमें पहला इसमें दूसरा ऑप्शन याद रखेंगे, इसमें दूसरा ऑप्शन जो है यांत्रिक ऊर्जा से वैद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करने वाला यंत्र कौन है, तो वैद्युत जनित्र होता है। इसमें दूसरा ऑप्शन क्या है, सही है। अगला प्रश्न दिया गया, 220 वोल्ट 100 वाट के वैद्युत बल्ब को तंतु का प्रतिरोध होगा। यहाँ चार ऑप्शन दिया गया है और इसमें प्रतिरोध की गणना करना है। सबसे पहले लिखेंगे यहाँ पर V बराबर क्या दिया गया, 220 दिया गया, P बराबर 100 वाट दिया गया, आर का सूत्र होता है भी स्क्वायर बट्टा पी होता है। भी के जगह पे 200 गुणे 220 गुणे 220 लिखेंगे। दो बार क्यों लिखेंगे? क्योंकि दो घात है। पी का मान यहाँ 100 हो गया, डबल जीरो से डबल जीरो खत्म, 22 में 22 का गुणा करेंगे चार सौ चौरासी जो है ओम हो जाएगा। विकल्प नंबर दूसरा इसमें क्या हो जाएगा? दूसरा विकल्प सही हो जाएगा, चार सौ चौरासी ओम होगा। तो वैकल्पिक प्रश्न जो है आप सभी विद्यार्थी अच्छे से समझ गए होंगे। अब अगला प्रश्न आया है, अवतल दर्पण के किन्हीं दो उपयोग का वर्णन कीजिए। अवतल दर्पण का उपयोग कहाँ करते हैं? पहला इसका उपयोग होगा बड़ी फोकस दूरी तथा बड़े द्वारक के अवतल दर्पण का उपयोग दाढ़ी बनाने में किया जाता है। तो दाढ़ी बनाने के लिए जो दर्पण का प्रयोग करते हैं वो कौन सा दर्पण होता है? तो अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। दूसरा इसका उपयोग होगा छोटा अवतल दर्पण द्वारा प्रकाश के किरणें परावर्तित करके डॉक्टर आंख, दांत, नाक, गले आदि का निरीक्षण करने में। तो अवतल दर्पण का प्रयोग कहाँ करते हैं? तो डॉक्टर जो होते हैं आंख, दांत, नाक, गले आदि का क्या करते हैं? निरीक्षण करने में इसका प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न आया है, board में देख सकते हैं दो का खा, दीर्घ दीर्घ दृष्टि दोष क्या है, इसका निवारण कैसे करते हैं। दीर्घ दृष्टि दोष का मतलब दूर दृष्टि दोष की बात कहा जा रहा है। तो दीर्घ दृष्टि दोष क्या होता है? वह दृष्टि दोष जो दूर की वस्तुएं अस्पष्ट दिखाई देती हैं तथा निकट की वस्तुएं अस्पष्ट दिखाई नहीं देती हैं, ऐसे दृष्टि दोष को दीर्घ दृष्टि दोष कहते हैं। वह दृष्टि दोष जो दूर की वस्तुएं अस्पष्ट दिखाई देंगे लेकिन निकट की वस्तु को अस्पष्ट दिखाई नहीं देते हैं, ऐसे दृष्टि दोष को क्या कहते हैं? दीर्घ दृष्टि दोष कहते हैं। अब इसका निवारण कैसे करते हैं? तो इस दृष्टि दोष के निवारण करने के लिए चश्मे में उत्तल लेंस प्रयोग किया जाता है। कौन सा लेंस? उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं, जिससे दीर्घ दृष्टि दोष का क्या हो जाता है? निवारण हो जाता है। तो समझ में आ गया होगा दीर्घ दृष्टि दोष क्या होते हैं और उसका निवारण कैसे किया जाता है। अगला प्रश्न है, उत्तल लेंस द्वारा आवर्धित प्रतिबिंब बनने की क्रिया का किरण आरेख में दर्शाइए। अब यहाँ पर आवर्धित प्रतिबिंब कैसे बनता है, तो इसका किरण आरेख बनाना है और किस लेंस में बनाना है? उत्तल लेंस में बनाना है। तो सबसे पहले जो है यहाँ पर एक उत्तल लेंस को लगाएंगे। अब यहाँ उत्तल लेंस जब लग जाएगा, अब यहाँ उत्तल लेंस के सामने को क्या करेंगे, यहाँ पर वस्तु को रखेंगे। यह वस्तु हो गया, यहाँ पर इसका भी फोकस यहाँ पे हो जाएगा। अब यहाँ से मुख्य अक्ष के समांतर जाने वाली प्रकाश के किरणें क्या होते हैं, तो मुख्य अक्ष के समांतर जाने वाली प्रकाश के किरणें जो है अपवर्तन के बाद क्या होते हैं, झुक करके जाते हैं। अब यहाँ अपवर्तन के बाद झुक करके जाएंगे। अब यहाँ से यानी ये मुख्य अक्ष के समांतर जाने वाले प्रकाश के किरणें अपवर्तन के बाद क्या होते हैं, झुक करके जाते हैं। और इसके प्रकाश की केंद्र से जब जाता है, जब यहाँ पे प्रकाश प्रकाश की केंद्र से जाता है तो प्रकाश सीधे निकल जाता है।
अब यहाँ जहाँ प्रकाश जब सीधे निकल जाता है, जहाँ ये प्रकाश दोनों मिलेगा यहीं पर इसका जो है आवर्धित प्रतिबिंब बनता है। अब यही प्रतिबिंब बन जाएगा, इसका नाम क्या रखा जाएगा, आई, और इसका नाम क्या रखेंगे, I dash हो जाएगा, और ये वस्तु ओ, और ये क्या हो जाएगा, ओ डैश हो जाएगा। तो समझ में आ गया होगा कि मुख्य अक्ष के समांतर प्रकाश के किरणें जब गुजारा जाता है तो अपवर्तन के बाद जो है वह झुक करके जाता है, और प्रकाश की केंद्र से जब प्रकाश जाता है तो प्रकाश सीधे निकल जाता है। जहां पे वह दोनों मिलेंगे प्रकाश, वहीं पर जो है आवर्धित प्रतिबिंब बनता है। तो आरेख जो है आप सभी विद्यार्थी अच्छे से समझ गए होंगे। अगला प्रश्न देख सकते हैं, प्रश्न नंबर तीन का क क्या है, तो दिया गया प्रश्न है दो ओम, तीन ओम, चार ओम के प्रतिरोध को 24 वोल्ट के समांतर क्रम में जोड़ा जाता है। यहाँ पर समांतर क्रम में जोड़ा जाता है। इस संयोजन के 24 वोल्ट की बैटरी से जोड़ा जाता है, तो बैटरी में संयोजन में प्रवाहित धारा की गणना कीजिए। यहाँ पे धारा की गणना करना है, तो सबसे पहले लिखेंगे आर वन बराबर दो ओम, are to बराबर तीन ओम, आर थ्री बराबर चार ओम। ये तीन प्रतिरोध दिया है क्रमशः। V बराबर 24 वोल्ट दिया गया प्रश्न में। समांतर क्रम में तुल्य प्रतिरोध का सूत्र क्या होता है, तो समांतर क्रम में तुल्य प्रतिरोध होता है एक बट्टा आर बराबर एक बट्टा आर वन प्लस एक बट्टा are two plus एक बट्टा आर थ्री होता है। अब एक बट्टा आर उतर जाएगा बराबर एक बट्टा आर वन दो है, एक बट्टा are to तीन है, एक बट्टा आर थ्री चार है। दो तीन चार, ये दो, दो तीन चार का एलसीएम लेंगे तो क्या बन जाएगा, बारह हो जाएगा। अब बारह जब हो गया तो यहाँ दो का आप पहाड़ा पढ़िए बारह आ जाए, कितने बार में आएगा, छः बार में। तीन का पहाड़ा पढ़िए बारह आ जाए तो चार बार में, चार हो गया। चार का पहाड़ा पढ़िए बारह आ जाए तो तीन बार में आ गया। समझ में आ गया। और छः कहाँ से आया, चार कहाँ से आया, तीन कहाँ से आया। दो तीन चार का जब एलसीएम ले लेंगे तो इसको हर बराबर करने के लिए गुणा करना पड़ेगा, तो छः चार दस तीन तेरह, तेरह बटा बारह हो जाएगा। अब इसका उल्टा मान कर लेंगे, बारह आर ऊपर जाएगा वन नीचे जाएगा, बारह ऊपर जाएगा तेरह नीचे हो गया, आर का मान बारह बटा तेरह आ गया। अब यहाँ पर आर का मान जब बारह बटा तेरह आ गया तो यहाँ पर आई का मान गणना करना है, तो आई बराबर भी बटा आर। अब यहाँ आई बराबर भी बटा आर और यहाँ वोल्टेज जो होते हैं जानते हैं समांतर क्रम में क्या होते हैं, समांतर क्रम में किसका मान समान होता है, तो वोल्टेज का मान समान होता है, धारा का मान समान नहीं होता है, तो याद रखेंगे। तो आई का सूत्र क्या हो जाएगा, V बटा आर हो जाएगा। V का मान जो है 24 वोल्ट दिया गया है और आर का मान बारह बटा तेरह दिया गया है। अभी बारह बटा तेरह निकला है, अब ये तेरह ऊपर चला जाएगा तो 24 गुणे तेरह बटा बारह हो जाएगा। बारह से 24 कट जाएगा, बारह दूनी चौबीस कट गया, दो बार में कटेगा, दो में तेरह का गुणा करेंगे, तेरह दूना छब्बीस। इस परिपथ में जो है संयोजन में प्रवाहित धारा कितना हो जाएगा, 26 एम्पियर की धारा प्रवाहित होगा। तो उम्मीद करते हैं यह प्रश्न जो है न्यूमेरिकल आपसे विद्यार्थी अच्छे से समझ गए होंगे। अब अगला प्रश्न को समझेंगे।
चार ओम प्रतिरोध से प्रति सेकंड सौ जूल ऊष्मा उत्पन्न हो रही है, प्रतिरोध के सिरों के बीच विभवांतर ज्ञात कीजिए। अब आर का मान क्या दिया है, चार ओम दिया है, टी बराबर एक सेकंड दिया गया है और W बराबर कितना दिया गया है, सौ जूल दिया गया है, V बराबर प्रश्नवाचक है। या W लिखिए या H लिख सकते हैं, H भी लिखा जा सकता है क्योंकि जूल उष्मा दिया है, इसलिए इसको H से प्रदर्शित करेंगे। अब H का सूत्र क्या होता है, V स्क्वायर टी बटा आर। आप लोग पढ़े होंगे सूत्र H बराबर V स्क्वायर टी बटा आर। इसमें किसकी गणना करना है, V की गणना करना है। अब H के जगह पे सौ हो जाएगा, V स्क्वायर उतर जाएगा, T का मान एक हो गया, R का मान चार हो जाएगा, चार में सौ का गुणा करेंगे तो चार सौ हो जाएगा, भी स्क्वायर बराबर चार सौ, वर्ग इसके ऊपर जाएगा तो करनी लग जाएगा, करनी चार सौ का मान क्या होता है, बीस हो जाएगा। यह भी या वर्ग जब हटेगा तो करनी लगा और करनी चार सौ का मान क्या आएगा, बीस वोल्ट, भी बराबर बीस वोल्ट हो जाएगा। इसमें जो है आंसर क्या आया, बीस वोल्ट। समझ में आ गया होगा। अगला क्वेश्चन आया हुआ है, प्रकाश के परावर्तन के नियम लिखिए। एक अवतल दर्पण से दस सेमी की दूरी पर वस्तु स्थित है, यदि दर्पण से आभासी प्रतिबिंब 20 सेमी की दूरी पर बनता है तो दर्पण की वक्रता त्रिज्या ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर दो प्रश्न को ज्वाइंट किया गया है। दो प्रश्न को जब हल करेंगे तो सबसे पहले पहला प्रश्न हल करेंगे, प्रकाश के परावर्तन के नियम। प्रकाश के परावर्तन के नियम क्या हैं? तो प्रकाश के परावर्तन के मुख्य नियम जो होते हैं वह दो नियम होते हैं। पहला नियम क्या होते हैं, आपतन कोण परावर्तन कोण आपस में बराबर होते हैं। यह आपतन कोण और यह परावर्तन कोण आपस में सदैव क्या होते हैं, बराबर होते हैं। और आपतित किरण, परावर्तित किरण और अभिलंब ये तीनों जो है एक ही तल पर स्थित होते हैं। आपतित किरण, परावर्तित किरण तथा अभिलंब तीनों एक ही तल पर स्थित होते हैं। तो ये दो इनका जो है नियम है, परा, परावर्तन के दोनों नियम जो है आप सभी विद्यार्थी समझ गए होंगे। इसमें एक न्यूमेरिकल भी प्रश्न आया हुआ है, u बराबर माइनस दस सेमी। अब यहाँ पर u बराबर माइनस दस सेमी क्यों लिखेंगे, क्योंकि अवतल दर्पण की वस्तु की दूरी हमेशा माइनस होती है और यहाँ v बराबर जो है बीस सेमी है। यहाँ क्या लिखेंगे, बीस सेमी। और यहाँ पर प्लस क्यों लेंगे, क्योंकि प्रश्न में कहा गया है आभासी प्रतिबिंब। देख लीजिए यहाँ पर लिखा है आभासी प्रतिबिंब। जब आभासी प्रतिबिंब कहा जाएगा तो v का मान सदैव प्लस लिया जाता है, r बराबर प्रश्नवाचक हो गया। अब सूत्र क्या होता है, एक बट्टा एफ बराबर एक बट्टा भी प्लस एक बट्टा यू सूत्र होता है। एक बट्टा भी, भी का मान क्या है, बीस हो जाएगा, प्लस एक बट्टा यू का मान माइनस दस हो जाएगा। यह माइनस और प्लस मिलेगा तो क्या बनेगा, माइनस एक बट्टा दस हो जाएगा।
अब यहाँ दोनों का हर बराबर नहीं है, अगर यहाँ पर हर बराबर करते हैं तो दो से ऊपर नीचे गुणा कर लेंगे तो हर बराबर होगा, तो दो एक नम दो, दस दूना बीस हो जाएगा, बीस बीस हर बराबर है, नीचे का हो जाएगा बीस हो जाएगा, एक में से दो को घटाएंगे तो माइनस एक बट्टा बीस हो जाएगा, एफ बराबर माइनस बीस सेमी हो गया। तो एफ का मान क्या आ गया, माइनस बीस सेमी आ गया फोकस दूरी। लेकिन इसमें वक्रता त्रिज्या पूछा जा रहा है, तो आर बराबर क्या होता है, टू एफ। वक्रता त्रिज्या का सूत्र होता है फोकस दूरी के दुगुना को वक्रता त्रिज्या कहते हैं। दो गुणे माइनस बीस, बीस दूनी क्या हो जाएगा, माइनस चालीस सेमी हो जाएगा, आर बराबर माइनस चालीस इसमें आंसर आ जाएगा। तो उम्मीद करते हैं यह प्रश्न आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब अगला प्रश्न है, एक प्रिज्म में प्रकाश के अपवर्तन की क्रिया चित्र द्वारा समझाइए, आपतन कोण तथा विचलन कोण चित्र में दिखाइए। तो यहाँ पर प्रिज्म का अपवर्तन की क्रिया का चित्र बनाना है, तो अपवर्तन का क्रिया कैसे होता है, तो सबसे पहले एक प्रिज्म है, प्रिज्म पर जब प्रकाश की किरण को आपतित करते हैं तो ये प्रकाश की किरणें सीधे समांतर होकर के पुनः प्रकाश की किरणें क्या हो जाता है, मुड़ जाता है। तो अब इसी के बारे में लिखेंगे कि माना कि ए बी सी, अब ए बी सी देख रहे हैं चित्र में, ए बी सी एक प्रिज्म का सूक्ष्म मुख्य प-, परिच्छेद है। अब यहाँ पर जो है ए बी सी हम प्रिज्म लिया गया है, कोण बी ए सी, अब यहाँ पर बी देखिए ध्यान से, कोण बी ए मतलब यह वाला कोण की बात कर रहा है, बी ए सी अपवर्तक कोण है। यह प्रिज्म का अपवर्तक कोण कौन होता है, ए होता है, तथा वाई के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक क्या है, ए एन जी। ए का मतलब हवा है और एन का मतलब अपवर्तनांक है और जी का मतलब क्या है, यह ग्लास कांच है। तो यहाँ पर जब प्रकाश किरण आपतित करेंगे किसके ऊपर, प्रिज्म के ऊपर गुजारा जाएगा, तो इसमें कौन कौन से घटना घटेगा इसी के बारे में बताना है। माना कि आपतित किरण पी क्यू, अब यहाँ पर पी क्यू जो है प्रिज्म पर प्रकाश किरण गुजारा गया, पी क्यू प्रिज्म के पृष्ठ ए बी के बिंदु क्यू पे गिरती है। देखिए यह ए बी है, ए बी के बिंदु किस पे गिरती है, क्यू पर गिरती है। इस पृष्ठ पर किरण अपवर्तन के पश्चात क्यू पर खींचे गए अभिलंब की ओर झुककर क्यू आर दिशा में चली जाती है। अब यहाँ से प्रकाश किरणें यहाँ पे गया, झुक करके किधर गया, यहाँ पर क्यू आर की ओर चली जाती हैं। अब ये लिखा है क्यू आर दिशा में चली जाती हैं किरण क्यू आर। अब यह क्यू आर जो किरण है, अब क्यू आर पृष्ठ ए सी पर, अब ए सी पर, अब ए सी पर ध्यान देंगे, ए सी पर क्या होते हैं, अपवर्तन के पश्चात, अपवर्तन के पश्चात आर पर खींचे गए अभिलंब से दूर हटकर आर एस दिशा में बाहर निकलती हैं। अब देखिए यहाँ पे जब टकरा करके आर बिंदु से टकरा करके आर एस, आर एस जो है क्या देख रहे हैं, आर एस दिशा से क्या आती हैं, बाहर निकलती हैं। स्पष्ट है कि प्रिज्म पी क्यू दिशा में आने वाला किरण, आप पी क्यू देख रहे हैं, आप पी क्यू जो है दिशा में आने वाला किरण और आर एस दिशा में, यह आर एस दिशा में आने वाला किरण विचलित कर देता है। अब यहाँ से इधर गया प्रकाश किरण विचलित हो गया, यहाँ से गया प्रकाश किरण तो यहाँ विचलित हो गया, तो विचलित कर देता है। इस प्रकार यह प्रकाश की दिशा में विचलन उत्पन्न कर देता है। अब ये आगे जब इसको बढ़ाएंगे और इसको आगे बढ़ाएंगे तो यहाँ पर एक विचलन कोण प्राप्त हो जाता है। तो लिखेंगे यहाँ पर इस प्रकार यह विचलन उत्पन्न कर देता है। आपतित किरण पी क्यू को आगे तथा निर्गत किरण आर एस को पीछे बढ़ाने पर बिंदु डी पर काटती हैं। बिंदु डी पर क्या होती हैं, काटती हैं। और जो है इन दोनों किरणें के बीच बने कोण को क्या कहते हैं, डेल्टा विचलन कोण कहते हैं। यही विचलन कोण है, ध्यान देंगे विचलन कोण कहाँ पे है, देख रहे हैं ना, डी बिंदु पे काटते हैं और इसको जब आगे बढ़ाते हैं तो डेल्टा जो है विचलन कोण प्राप्त होता है। तो समझ में आ गया होगा कि प्रिज्म में अपवर्तन की क्रिया कैसे होता है। तो एक बार इसको और समझ लेते हैं। जब प्रिज्म पर प्रकाश किरणें आपतित करते हैं तो यह प्रकाश किरणें विचलित होकर के समांतर हो जाएगा, पुनः जो विचलित होकर के बाहर की तरफ निकल जाता है। तो समझ में आ गया होगा। अब अगला प्रश्न के बारे में समझेंगे। तो इसे चाहे तो आप सभी विद्यार्थी इसे अपने कॉपी में नोट करके एक बार दो बार पढ़िए, आपको याद हो जाएगा। तो अब अगला प्रश्न समझेंगे, वैद्युत मोटर का नामांकित आरेख बनाइए, इस सिद्धांत तथा कार्यविधि को स्पष्ट कीजिए। तो वैद्युत मोटर का नामांकित आरेख भी बनाना है और उसका सिद्धांत बताएंगे। तो सबसे पहले ये जानेंगे कि वैद्युत मोटर किस सिद्धांत पे कार्य करता है। तो वैद्युत मोटर एक ऐसी युक्ति है जिसके द्वारा वैद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदला जाता है। जब तक मोटर के अंदर वैद्युत नहीं जाएगा वो अपना काम नहीं करेगा, इसलिए पहले वैद्युत ऊर्जा को किसमें, यांत्रिक ऊर्जा में बदला जाता है। अब इसकी रचना की बात करेंगे तो इसमें चार भाग होते हैं। अब चार भाग कौन-कौन होते हैं तो लिखेंगे वैद्युत मोटर के चार भाग होते हैं। पहला भाग का नाम है क्षेत्र चुंबक है, दूसरा आर्मेचर है, तीसरा विभक्त वलय है, ब्रूस होता है। अब यहाँ चित्र में देखेंगे तो यहाँ पर यह आर्मेचर कुंडली देख रहे हैं, ए बी सी डी अंदर लगा हुआ है, आर्मेचर कुंडली है। यहाँ क्षेत्र चुंबक है, ये बगल में दो क्षेत्र चुंबक लगा हुआ है और यहाँ विभक्त वलय लगा है और यहीं बगल में देखेंगे तो ब्रुश लगा हुआ, नीचे यहाँ पर ब्रुश लिखा है और ये विभक्त वलय लगा है। तो इसमें चार भाग होते हैं। अब चारों भागों को जो है बारी-बारी से समझेंगे। अब यहाँ क्षेत्र चुंबक में क्या लिखेंगे, यह एक शक्तिशाली अस्थायी चुंबक होती हैं जिसमें ध्रुव यन एवं यस होते हैं। मतलब इसके अंदर दो शक्तिशाली चुंबक लगा होता है जिसपे यन और क्या लिखा होता है, यस लिखा होता है। अब अगला देखेंगे आर्मेचर, यह एक आयतकार कुंडली है, आयत के नुमा होता है। आयतकार कुंडली आयत के आकार का होता है जो नर्म लोहे के क्रोड पर पृथकृत तांबे के तार लपेट कर बनाई जाती हैं, जो ए बी सी डी हैं। अब चित्र में देख सकते हैं यहाँ पर ए बी सी डी जो दिखाई दे रहा है यही क्या है, आर्मेचर कुंडली होते हैं। और ये किस आकार के होते हैं, तो यह आयतकार के रूप में होते हैं। और किसका बने होते हैं, तो तांबे के बने होते हैं। इसके ऊपर जो है तांबे के या आर्मेचर कुंडली नर्म लोहे के बने होते हैं और इसके ऊपर तांबे के तार लपेटे हुए होते हैं। अब विभक्त वलय के बारे में समझेंगे कि विभक्त वलय क्या होते हैं। कुंडली के दोनों सिरे विभक्त वलय यल तथा यम से जुड़े हैं। देखिए यहाँ पर यल और यम, चित्र में देख लीजिए, यल और यम से जुड़े हैं। विभक्त वलय दो अर्धवृत्ताकार, ये अर्धवृत्त के रूप में है, अर्ध माने आधा वृत्ताकार के रूप में वलय के रूप में होते हैं, वलय मतलब रिंग के रूप में होते हैं तथा आर्मेचर के साथ घूमते हैं। यह आर्मेचर कुंडली लगा है, इसके साथ ये भी क्या होते हैं, घूमते रहते हैं। आगे लिखेंगे यहाँ पर सिद्धांत, अब इसके बारे में समझेंगे सिद्धांत क्या होते हैं। लिखेंगे जब किसी कुंडली को चुंबकीय क्षेत्र में रखकर उसमें वैद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तो उस पर एक बल युग्म कार्य करने लगता है। जब कुंडली में चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है और इसमें जब वैद्युत धारा प्रवाहित किया जाता है तो उसमें एक बल युग्म कार्य करने लगता है। यदि कुंडली अपने अक्ष से परितः घूमने के लिए स्वतंत्र है तो वह इस बल युग्म के कारण चुंबकीय क्षेत्र में घूमने लगती हैं। जब इसके अंदर धारा प्रवाहित करते हैं, जब इसके अंदर धारा प्रवाहित करते हैं तो ये कुंडली क्या होने लगती हैं, घूमने लगती हैं बल युग्म के आधार पर। अब आगे लिखें, घूमने की दिशा जो होते हैं फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम के अनुसार होती हैं। जो घूमने का इसका नियम होता है तो फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम के अनुसार यह घूमती हैं। अब ये कार्यविधि समझेंगे। जब बैटरी से कुंडली में वैद्युत धारा प्रवाहित करते हैं तो फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम से कुंडली की भुजाएं ए बी तथा सी डी पर बराबर परंतु विपरीत दिशा में दो बल कार्य करने लगते हैं। यह दोनों बलों एक बलयुग्म बनाते हैं जिसके कारण कुंडली वामावर्त दिशा में घूमने लगती हैं। मतलब जब बैटरी में से वैद्युत धारा को प्रवाहित किया जाता है तो उसमें क्या होता है, कुंडली की जो भुजा ए बी सी डी है, अब ए बी देखिए ए बी और यह क्या है सी डी है, यह बराबर परंतु विपरीत दिशा में दो बल कार्य करने लगती हैं। ये दो बल एक बल युग्म बनाते हैं जिसके कारण कुंडली क्या होती हैं, वामावर्त दिशा में घूमने लगती हैं। तो वैद्युत मोटर के बारे में समझ में आ गए हो, इसका सिद्धांत क्या है और इसका कार्यविधि क्या है। और यह प्रश्न बहुत ही आईएमपी है, हर साल के board के एग्जाम में यह प्रश्न पूछा जाता है, इसलिए इस प्रश्न को जो है आप सभी विद्यार्थी अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। अब अगला प्रश्न, वैद्युत चुंबकीय प्रेरण की घटना क्या है? दो समीप स्थित कुंडलियों के सहायता से प्रेरित धारा उत्पन्न होने की क्रिया समझाइए। अब यहाँ पर प्रश्न क्या है, वैद्युत चुंबकीय प्रेरण की घटना क्या है? दो समीप स्थित कुंडलियों के सहायता से प्रेरित धारा उत्पन्न होने की क्रिया को समझाना है। तो सबसे पहले जो है वैद्युत चुंबकीय प्रेरण की घटना के बारे में लिखेंगे। चुंबकीय क्षेत्र में परिवर्तन, याद रखेंगे चुंबकीय क्षेत्र में परिवर्तन के कारण बंद परिपथ में वैद्युत धारा उत्पन्न होने की घटना को वैद्युत चुंबकीय प्रेरण कहते हैं। मतलब जो कुंडली है वह बंद परिपथ है और उसमें जो है वैद्युत धारा जब प्रवाहित किया जाता है चुंबकीय क्षेत्र में तो उस घटना को क्या कहा जाता है, वैद्युत चुंबकीय प्रेरण कहते हैं। अब इसको जो है दो समीप कुंडली, अब यहाँ पर दो समीप कुंडलियों के बारे में आपको समझना है तो पहले यहाँ पे हेडिंग नोट कर लेंगे कि वैद्युत चुंबकीय प्रेरण के निम्न प्रयोग द्वारा समझाया जा सकता है। अब यहाँ पर क्या-क्या समझाया जा सकता है, तो यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पर दो कुंडली यहाँ पे बनाया गया है। अब इस कुंडली के बारे में समझेंगे। जैसे यहाँ पे नॉर्थ, यहाँ नॉर्थ है और साउथ है, मतलब उत्तरी दिशा और ये दक्षिणी दिशा, और यहाँ पर नॉर्थ है, यहाँ साउथ है, मतलब यह, यह चुम्बक जो है इस कुंडली के ओर लाया जाता है और यह चुम्बक जो है इस कुंडली से दूर जो है ले जाया जा रहा है। एक बार लाया जा रहा है, एक बार ले जाया जा रहा है। यहाँ दो घटना हो रहा है, एक बार पास आया, एक बार दूर जा रहा है। तो यहाँ लिखेंगे जैसा कि चित्र में दिखाया गया है, तारों के एक कुंडली की धारा मापी से जोड़ा गया है। एन एस एक छड़ चुम्बक है जिसको कुंडली से दूर अथवा समीप गतिमान किया जा सकता है। मतलब एक बार दूर लाया जाएगा, एक बार समीप लाया जाएगा। अब यहाँ पहला जो प्रयोग करेंगे तो लिखेंगे जब चुम्बक के उत्तरी ध्रुव, अब देखिए यहाँ पर उत्तरी ध्रुव है, उत्तरी ध्रुव को कुंडली के समीप लाया जाता है। जब ये कुंडली के जब समीप लाया जाता है तो धारा मापी में क्षणिक विक्षेप एक दिशा में होता है। अब देखिए जब ये आता है तो यह जो कुंडली देखिए यहाँ पर तिरछा हो गया, मतलब पहले ये सीधा था, पहले शुरुआत में जब ये चुम्बक उसके पास नहीं ले गए तो उसके पहले यह सीधा था। और जब इसके पास ले जाएंगे, ऐसे जब घुसकाएंगे, आगे की तरफ बढ़ाएंगे, तो यह जो है तिरछा, मतलब थोड़ा सा विक्षेप हो गया। अब विक्षेप हो जाता है, एक दिशा में होता है। परंतु जब चुम्बक के इसी ध्रुव को कुंडली से दूर ले जाया जा रहा है, अब देखिए जैसे इधर से जा रहा था, अब इसको इधर से कर दिया, मतलब दूर करेंगे तो देखिए इसकी दिशा क्या हो गया, बदल गया। पहले इधर से जाता, अब इसकी दिशा इधर हो गया। तो क्या लेते हैं, कुंडली से दूर ले जाया जाता है तो धारा मापी में क्षणिक विक्षेप पहले से विपरीत दिशा में होता है। जो पहले था उसका विपरीत दिशा में यह हो जाएगा, मतलब ये समीप लाएंगे तो दिशा ऐसे रहेगा, आज जब इसको दूर ले जाएंगे तो इसकी दिशा जो है ऐसे हो जाएगा, मतलब पहले वाले से क्या हो जाता है, विपरीत हो जाता है। अगर इसी का प्रयोग दूसरा किया जाए, यहाँ पर उत्तरी ध्रुव था और यहाँ उत्तरी ध्रुव था, अब यहाँ पे अगर दक्षिणी ध्रुव लाया जाए, यहाँ पे दक्षिणी ध्रुव लाया जाए तो क्या घटना घटेगा। यहाँ पर अब यहाँ पर यन इधर रहेगा और यस यहाँ पे रहेगा, और यहाँ पर जो है यस यहाँ पर रहेगा और यन यहाँ पे रहेगा, और ये समीप लाया जाएगा और ये दूर ले जाया जाएगा, तो घटना क्या घटेगी। देखिए यस जब आएगा मतलब जब चुम्बक की दक्षिणी ध्रुव को कुंडली के समीप लाया जाता है, इसको समीप लाया जा रहा है, तो इसकी दिशा देखिए क्या था, एकदम सेम यहाँ वाला यहाँ पे आ जाएगा, सेम मतलब यहाँ जो ऐसे दिशा था इसका विलोम यह बन जाएगा और इसका विलोम यह बन जाएगा। मतलब यह जब दक्षिणी ध्रुव आएगा तो इसकी दिशा जो है इधर की तरफ हो जाएगा और जो है दक्षिणी ध्रुव से यह दूर जब जाएगा तो इसकी दिशा देखिए इधर हो जाएगा। मतलब दिशा का बदलाव कैसे हो रहा है, जब इसका प्रयोग करेंगे तो ऐसे आपको दिखाई देगा। तो यहाँ पर जब इसका प्रयोग जब किया गया, फैराडे ने जब इसका प्रयोग किए तो क्या देखे, जब उत्तरी ध्रुव को लाया जाता है तो इसकी दिशा इधर है, देख लीजिए इधर विक्षेप हो गया, और इससे दूर जब ले जाएंगे तो इसकी दिशा बदल गया। इसी प्रकार यहाँ पर भी जब दक्षिणी ध्रुव को लाया जाएगा तो इसकी दिशा इधर रहेगा, आज दूर ले जाया जाएगा तो इसकी दिशा इधर हो जाएगा, इसमें बदलाव हो जाता है। तो समझ में आ गया होगा कि वैद्युत चुम्बकीय प्रेरण के जो समीप कुंडली के सहायता से प्रेरित धारा उत्पन्न की क्रिया का सिक्का या जो है मुद्रा के रूप में जाना जाता है। इसमें दिया गया चार option A D P, A T P, A M P, pyruvic अम्ल। तो इसमें याद रखेंगे एटीपी को जो है ऊर्जा का सिक्का माना जाता है। इसमें दूसरा वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आया था, निम्न में से कौन सा एक के, एक केवल जंतुओं में पाया जाता है? निम्न कौन सा एक केवल जंतुओं में पाया जाएगा? श्वसन, तंत्रिका तंत्र, हार्मोन्स, वृद्धि। तो याद रखेंगे विकल्प जो दूसरा हो जाएगा तंत्रिका तंत्र जो है केवल जंतुओं में पाया जाता है। इसमें दूसरा ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आया था, मेंडल ने अपना प्रयोग निम्न में से किस पौधे पे किया था? मटर पर, चना पर, गुड़ गुड़हल पर, राइजोपस पर। तो याद रखेंगे मेंडल ने जो अपना प्रयोग किया था किस पौधे पे किया था? मटर पर। इस पे पहला ऑप्शन जो है क्या हो जाएगा, इसमें सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन से पराबैंगनी किरणों को पृथ्वी पर आने से रोकती है? क्लोरी क्लोरीन परत, ओजोन परत, ऑक्सीजन परत, हाइड्रोजन परत। तो याद रखेंगे इसमें कौन ऑप्शन हो जाएगा, ओजोन परत। जो ओजोन परत होते हैं वह पराबैंगनी किरणों को पृथ्वी से आने से क्या करते हैं, रोकते हैं। तो इसमें बहुविकल्पी वाले प्रश्न बहुत ही आसान आए हुए थे, तो यह बहुविकल्पी प्रश्न जो है आप सभी विद्यार्थी अच्छे से समझ गए होंगे। तो अब अगला प्रश्न देखेंगे। अब अगला प्रश्न है, खाद्य श्रृंखला से आप क्या समझते हैं, स्पष्ट कीजिए। अब खाद्य श्रृंखला क्या है, तो इसका उत्तर हो जाएगा जीवों की वह क्रमबद्ध श्रृंखला जो भोजन के आधार पर एक दूसरे के संबंधित रहती हैं, खाद्य श्रृंखला कहलाती हैं। जीवों का एक क्रमबद्ध श्रृंखला होता है जो भोजन के आधार पर क्या होते हैं, वह एक दूसरे से संबंधित रहते हैं, खाद्य श्रृंखला कहलाते हैं। जैसे घास को हिरन खाते हैं और हिरन को जो है शेर खाते हैं, तो यह एक क्रमबद्ध श्रृंखला बनता जाता है। ऐसे श्रृंखला को क्या कहा जाएगा, खाद्य श्रृंखला कहा जाता है। अगला प्रश्न आया था, जनन स्वास्थ्य पर एक टिप्पणी लिखिए। जनन स्वास्थ्य पर एक टिप्पणी को लिखना है। तो जनन स्वास्थ्य का अर्थ है कि जनन सहित संपूर्ण स्वास्थ्य अर्थात शारीरिक, भावनात्मक, व्यवहारिक तथा सामाजिक स्वास्थ्य होता है। मतलब जनन स्वास्थ्य में भावनात्मक, व्यवहारिक तथा सामाजिक स्वास्थ्य होता है। जिस समाज के सदस्यों को जन अंग शारीरिक एवं क्रियात्मक रूप से समान होते हैं, उस समाज का जनात्मक रूप से स्वस्थ समाज कहते हैं। तो बहुत आसान उत्तर इसका है। तो आप सभी विद्यार्थी से चाहे तो अपने कॉपी में नोट भी कर लीजिए और इसे याद रखिए, क्योंकि ऐसे प्रश्न हर साल के board के एग्जाम में पूछे जाते हैं। अगला प्रश्न है, पराग कोश का एक नामांकित चित्र बनाइए। अब यहाँ पर पराग कोश का नामांकित चित्र बनाना है। तो यह जो चित्र दिखाई दे रहे हैं, देख रहे हैं यहाँ पर चारों ओर से ऐसे बना हुआ मुड़ा हुआ है। इस चित्र का नाम है क्या? पराग कोश की अनुप्रस्थ काट है। तो इसको जो है आप सभी विद्यार्थी बना लीजिए, छोटे छोटे गोले के रूप में ऐसे आपको बनाना रहेगा। छोटे छोटे चार या गोले बनाएंगे। इसके अंदर जो है क्या क्या होते हैं, मध्य भित्ति, परागकण, अंतःभित्ति, वलय कोशिकाएं, टेपिटम होते हैं। तो यह जो चित्र को जो है आप सभी विद्यार्थी अपने कॉपी में चाहे तो बना लीजिएगा। अगला प्रश्न आया हुआ था, तो अगला प्रश्न है पुनरुद्भवन, पुनर्जन, पुनर्जनन एवं मुकुलन में अंतर लिखिए। तो पुनः जो है पुनरुद्भवन को दूसरा क्या नाम होता है? पुनर्जनन उसका नाम होता है। दोनों में क्या अंतर है मुकुलन में? तो सबसे पहले दो कॉलम बना लेंगे और एक को लिखेंगे पुनरुद्भवन और दूसरों लिखेंगे मुकुलन। अब यह जो है पुनरुद्भवन पुनः मतलब यहाँ पर पुनः जीव, छोटे छोटे जीव जो है रहेंगे और नए जीव का निर्माण काला बन हो जाते हैं, उसे को क्या कहा जाता है? पुनरुद्भवन कहा जाता है। तो लिखेंगे जीवधारियों के टूटे लघु भाग या कटे हुए भाग नए जीवधारियों का निर्माण करते हैं। इसमें नए जीवधारी पुनः लिखा है, पुनरुद्भवन का मतलब ये छोटे अगर छोटे छोटे जीव हैं और जीवधारियों से टूटे हुए लघु छोटे भाग होते हैं और उससे नए जीवधारी पैदा हो जाते हैं, उसी को क्या कहा जाता है? पुनरुद्भवन कहा जाता है। मुकुलन में जनन के शरीर के लघु भाग कलिका के रूप में बढ़ते हैं तथा यह अलग होकर नया जीवधारी बनाते हैं। दूसरा है छिपकली हिंसक जानवरों से बचने के लिए अपनी पूंछ गिरा देती है, जिसका पुनः निर्माण हो जाता है। हाइड्रा पुनर्जनन कोशिकाओं को प्रयोग करके मुकुलन द्वारा जनन करता है। तो इसमें यहाँ पर दो अंतर बताया गया। तो यह अंतर जो है आप सभी विद्यार्थियों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगला प्रश्न आया हुआ था, अथवा करके मानव में लिंग निर्धारण प्रक्रिया का वर्णन कीजिए। अब यहाँ पर मानव में लिंग निर्धारण प्रक्रिया को बताना है, तो लिखेंगे यहाँ पर मानव के प्रत्येक कोशिका में 23 जोड़े गुणसूत्र पाए जाते हैं, जिसमें 22 जोड़े का अलिंग गुणसूत्र तथा अंतिम तेईसवें जोड़े को लिंग गुणसूत्र कहते हैं। याद रखिए मानव के प्रत्येक कोशिका में 23 जोड़े क्या होते हैं, गुणसूत्र पाए जाते हैं, जिसमें 22 जोड़े को अलिंग गुणसूत्र और अंतिम तेईसवें जोड़े को क्या कहा जाता है, लिंग गुणसूत्र कहा जाता है। द्विगुणित अवस्था में मादा का लिंग गुणसूत्र यक्स यक्स तथा नर का जो है लिंग गुणसूत्र यक्स वाई होते हैं। नर के इन्हीं गुणसूत्रों के द्वारा मानव में लिंग निर्धारण होता है। अब याद है नर के इन्हीं गुणसूत्रों के कारण जो है मानव में क्या होता है, लिंग निर्धारण होता है। तो समझ में आ गया होगा कि मानव में जो लिंग निर्धारण प्रक्रिया था उसमें क्या-क्या होते हैं। तो द्विगुणित अवस्था में मादा के लिंग गुणसूत्र यक्स एक्स होता है और नर वाले लिंग गुणसूत्र में क्या होते हैं, यक्स वाई होते हैं। अगला क्वेश्चन आया हुआ था, परिवार नियोजन की विधियां का उल्लेख कीजिए। तो परिवार नियोजन विधियां क्या होते हैं उनके बारे में बताना है। तो यहाँ पे लिखेंगे परिवार कल्याण, परिवार नियोजन इसी को कहा जाता है, का मुख्य उद्देश्य जन्म दर को कम करना, और जब परिवार में सीमित दो से तीन बच्चे होंगे तो कल्याणकारी योजनाओं को भली प्रकार बनाया जा सकता है। मतलब परिवार नियोजन का मतलब क्या है, उनका जन्म दर को क्या करना, कम करना, और परिवार में सीमित दो से तीन बच्चे कम होंगे तो कल्याणकारी योजनाओं को भली प्रकार बनाया जा सकता है। परिवार में बच्चों को पेट भर अच्छा भोजन, तन ढकने को वस्त्र, उसे उचित शिक्षा एवं उनके स्वास्थ्य की अच्छी देख-, देखभाल आसानी से की जा सकती है। इससे परिवार का कल्याण होगा। परिवार सीमित रखने के विभिन्न उपाय हैं। इसमें दो विधियों में बांटा गया है। पहला विधि का नाम है अस्थायी विधियां और दूसरा का नाम है अस्थायी विधियां हैं। तो समझ में आ गया होगा परिवार नियोजन विधियां क्या हैं। तो अस्थायी विधियां होती हैं और ये क्या होते हैं, अस्थायी विधियां होती हैं। इसमें अगला जो क्वेश्चन आया हुआ था, मानव का आहार नाल का नामांकित चित्र बनाइए। अब यहाँ पर मानव का जो है आहार नाल का चित्र बनाना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं यह मनुष्य का जो है आहार नाल का जो है यह पूरा जो है चित्र है। यहाँ से जो है पहले शुरुआत जो होता है दांत से लेकर के जीभ और यह ग्रसनी, कंठद्वार, ग्रास नाल, श्वसन नाल से होते हुए आमाशय, यहाँ पे देख सकते हैं यकृत, पित्ताशय, ग्रहणी, तो ऐसे जो चित्र को बनाना पड़ेगा। यहाँ पे लिखा गया है मानव का जो है क्या है, आहार नाल का आपको चित्र बनाना है। तो ऐसे जो है बोर्ड के पेपर में जो है आपको खांचना पड़ेगा और इसमें बनाना पड़ेगा। तो चित्र को जो है समझ में आ गया होगा कैसे बनाना है। आगे हम लोग देख सकते हैं अगला प्रश्न क्या आया हुआ था। तो अब अगला प्रश्न है, उत्सर्जन को परिभाषित करते हुए एक विक्राणु की संरचना का वर्णन कीजिए। तो यहाँ पर उत्सर्जन की परिभाषा देना है और विक्राणु की संरचना बनाना है। तो उत्सर्जन क्या होते हैं? तो हानिकारक पदार्थों को शरीर से बाहर निकालने की क्रिया उत्सर्जन कहलाती हैं। जो शरीर के अंदर जो हानिकारक पदार्थ होते हैं उस हानिकारक पदार्थ को निकालने की जो प्रक्रिया होती है उसको क्या कहा जाता है? उत्सर्जन कहा जाता है। अब इसकी संरचना को देख सकते हैं, तो यह विक्राणु की संरचना है और प्रत्येक जो विक्राणु होते हैं वह दस, लगभग दस लाख अति सूक्ष्म छोटे छोटे नलिका होते हैं। कितने होते हैं? लगभग दस लाख जो है इसमें छोटे छोटे जो है नलिकाएं होती हैं और इस नलिका को ही वृक्क नलिकाएं कहा जाता है, विक्राणु कहा जाता है और इसे अगला नाम क्या कहा जाता है? नेफ्रॉन भी कहा जाता है। और ये नेफ्रॉन का जो प्रारंभिक भाग होता है, मतलब सबसे ऊपर वाला भाग जो होता है, देख सकते हैं यह प्याले के आकार का होता है और उसका नाम क्या होता है? बोमेन संपुट इसका नाम होता है। प्रत्येक जो है बोमेन संपुट जो है प्याले नुमा खांचे का जो है रक्त नलिका होती हैं। तो इसके बारे में जो है आपको लिखना पड़ेगा। इसमें लगभग दस लाख जो है अति सूक्ष्म छोटे छोटे जो है नलिकाएं होती हैं, उस नलिका को नेफ्रॉन कहा जाता है। तो नीचे जो है आप सभी विद्यार्थी यहाँ लिख लीजिए, प्रत्येक वृक्क में याद रखेंगे, प्रत्येक वृक्क में लगभग दस लाख अति सूक्ष्म नलिका होती हैं जिन्हें वृक्क नलिकाएं या विक्राणु या नेफ्रॉन कहते हैं। प्रत्येक नेफ्रॉन एक उत्सर्जक इकाई होती हैं। नेफ्रॉन का प्रारंभिक भाग एक प्याले के समान होता है। जो प्याला होता है प्याले के आकार का होता है। जहाँ आप यहाँ देख सकते हैं यह प्याले का आकार का बना हुआ है। इस आकार को ही क्या कहा जाता है? बोमेन संपुट कहते हैं। बोमेन संपुट को प्याले नुमा खांचे में रक्त का नलिका का एक गुच्छा होता है। अब यहाँ देख सकते हैं यहाँ पर एक गुच्छा भी बना हुआ है। यहाँ पर यहाँ देखें नीचे गुच्छा बना है, उसे क्या कहते हैं? इसे ग्लोमेरुल्स कहते हैं।
ग्लोमेरुलस एवं बोमेन संपुट को मिलाकर मैलपिगी कोश कहते हैं। नेफ्रॉन का शेष भाग नलिका के रूप में होता है। तो यहाँ पर इसे चाहे तो आप सभी विद्यार्थी से अपने कॉपी में नोट भी कर सकते हैं, क्योंकि यह प्रश्न हर साल के बोर्ड के एग्जाम में पूछा जाता। प्रोपेनॉल का सूत्र कौन सा है? तो प्रोपेनॉल का सूत्र क्या होता है? C H three C H two C H two और क्या होता है? ओ एच होता है। अब यहाँ पे कार्बन गिन लीजिए, कार्बन एक दो तीन, तीन कार्बन हो गया, सी थ्री हो जाएगा। एच कितना है यहाँ पर? तीन दो पाँच दो सात, एच क्या हो जाएगा? सात हो जाएगा, ओ एच हो जाएगा। मतलब इसमें कौन सा सूत्र सही होगा? तो C three H seven O H इसमें सही हो जाएगा। इसमें दूसरा वाला ऑप्शन देख सकते हैं सही है। अगला क्वेश्चन है अधातु है, तो अधातु कौन होते हैं? जो गैस होते हैं वह सदैव अधातु होते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्लोरीन गैस है, इसलिए क्या हो जाएगा? यह अधातु हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है ठंडे जल में हाइड्रोजन गैस बनाती हैं, लोहा, कॉपर, सोडियम, कार्बन। तो लिखेंगे ठंडे जल से हाइड्रोजन गैस बनाती हैं तो किसका प्रयोग करते हैं? सोडियम का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है प्लास्टर ऑफ पेरिस बनाने की विधि एवं उपयोग लिखिए। तो प्लास्टर ऑफ पेरिस कैसे बनता है, बनाने की क्या विधियां हैं? जब जिप्सम को 120 से 130 डिग्री सेल्सियस तक गर्म करते हैं तो प्लास्टर ऑफ पेरिस बनता है। अब यहाँ प्लास्टर ऑफ पेरिस बनाने के लिए सबसे पहले जिप्सम को लेंगे। जिप्सम को जो है 120 से 130 डिग्री सेल्सियस पे जब गर्म करेंगे तो क्या बनेगा? यहाँ पर प्लास्टर ऑफ पेरिस प्राप्त होता है। अब इसका उपयोग कहाँ पे करते हैं? तो पहला इसका उपयोग होगा मूर्तियाँ या खिलौना बनाने में इसका प्रयोग किया जाता है। दूसरा, इसका प्रयोग टूटी हुई हड्डियों को जोड़ने के लिए प्लास्टर ऑफ पेरिस का प्रयोग किया जाता है। तो हड्डी जब टूट जाता है तो प्लास्टर ऑफ पेरिस का ही प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न जो है यह बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, हर साल के बोर्ड के पेपर में पूछा जाता है। रेडॉक्स अभिक्रिया को एक उदाहरण द्वारा समझाइए। रेडॉक्स अभिक्रिया क्या है और एक उदाहरण देकर के इसको समझाना है। वह रासायनिक अभिक्रिया जिसमें एक अभिकारक का ऑक्सीकरण हो तथा दूसरे अभिकारक का क्या हो, अपचयन हो, उसे रेडॉक्स अभिक्रिया कहते हैं। अब यहाँ पे देखेंगे सी यू ओ, यहाँ पर जो है क्या हो रहा है, यहाँ सी यू से ऑक्सीजन निकल गया है, यहाँ पर कॉपर बचा है और हाइड्रोजन में ऑक्सीजन क्या हो रहा है, जुड़ गया है। तो यहाँ ऑक्सीजन का जुड़ना क्या कहलाएगा, ऑक्सीकरण कहलाएगा, और यहाँ ऑक्सीजन का जो है ह्रास होना क्या कहलाएगा, अपचयन कहलाएगा। तो इस रिएक्शन को जो है आप सभी विद्यार्थी अच्छे से तैयार कर लीजिए। अगला प्रश्न है मेंडलीफ के आवर्त नियम क्या है, इस सारणी के दो विशेषताएं लिखिए। तो मेंडलीफ का आवर्त नियम क्या है, इस नियम के अनुसार तत्वों के भौतिक तथा रासायनिक गुण उनके द्रव्यमान संख्या के आवर्ती फलन होते हैं। देखिए यह नियम जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है। कहाँ से याद रखेंगे? तत्वों के भौतिक एवं रासायनिक गुण उनके द्रव्यमान संख्या के आवर्ती फलन होते हैं। अब इसका आवर्त सारणी की क्या विशेषताएं हैं तो लिखेंगे मेंडलीफ के आवर्त सारणी की दो विशेषताएं निम्न हैं। पहला, इस आवर्त सारणी में तत्वों के परमाणु भार के बढ़ते क्रम में रखा गया, मतलब इस आवर्त सारणी में तत्वों को किस क्रम में रखा गया था? परमाणु भार के बढ़ते क्रम पे रखा गया था। इसमें सात क्षैतिज पंक्तियां और इसमें सात क्षैतिज स्तंभ होते हैं जिसे आवर्त कहते हैं, और आठ ऊर्ध्वाधर स्तंभ होते हैं जिन्हें क्या कहते हैं? समूह कहते हैं। तो समझ में आ गया होगा कि मेंडलीफ के आवर्त सारणी की क्या विशेषता है। अगला प्रश्न है, कार्बन के सर्वतोमुखी प्रकृति को स्पष्ट कीजिए। यह भी प्रश्न बहुत साल से आ रहा है बोर्ड के पेपर में। कार्बन के सर्वतोमुखी तत्व है जैसा कि निम्न तत्वों को प्रमाणित होता है। पहला जो है, ब्रह्मांड में समस्त जीवित जीवधारी कार्बन के यौगिक जैसे कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन्स, वसा, प्रोटीन, विटामिन, हार्मोन्स तथा केंद्रकीय अम्लों से निर्मित होते हैं। ब्रह्मांड में समस्त जो जीवित जीवधारी होते हैं कार्बन के यौगिक कैसे प्राप्त करते हैं? तो कार्बोहाइड्रेट से, प्रोटीन से, वसा से, विटामिन से, हार्मोन से प्राप्त किया जाता है। अनेकों चीज़ों जिनका हम अपने दैनिक जीवन में प्रयोग या उपयोग करते हैं कार्बन यौगिक से ही निर्मित होते हैं। कार्बन निर्मित जो है वस्तुएं जो है ज़्यादा हम लोग यूज करते हैं, जैसे खाद्य पदार्थ हैं, कपड़े जो है कार्बनिक पदार्थों के द्वारा ही बनते हैं। अगला प्रश्न है, निस्तापन तथा भर्जन में अंतर बताइए। तो यहाँ दो कॉलम बना लेंगे और एक को लिखेंगे निस्तापन, एक को लिखेंगे भर्जन। अब यहाँ निस्तापन में क्या लिखेंगे? भर्जन, भर्जन क्रिया वायु के नियंत्रित मात्रा में होती हैं। अब यहाँ लिखेंगे, ध्यान देंगे, भर्जन जो क्रिया होता है वह नियंत्रित मात्रा में होती हैं। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे जो, जो लिखना है यहाँ पर भर्जन रहेगा, यहाँ निस्तापन लिखा गया है, यहाँ निस्तापन नहीं रहेगा, यहाँ भर्जन रहेगा और यहाँ पे जो है निस्तापन रहेगा। थोड़ा सा ये मिस्टेक हो गया है, यहाँ निस्तापन लिख लीजिएगा और यहाँ भर्जन लिखेंगे। भर्जन क्रिया वायु के नियंत्रित मात्रा में होती हैं और यहाँ निस्तापन क्रिया वायु के अनुपस्थिति में होती हैं। भर्जन क्रिया में अयस्क में उपस्थित सल्फर और आर्सेनिक की अशुद्धि वाष्पशील ऑक्साइडों में परिवर्तित होकर वायु के साथ बाहर निकल जाती हैं। इस क्रिया में अयस्क में वाष्पशील पदार्थ को अलग होते हैं जिसमें से अयस्क सरंध्र हो जाता है। तो दोनों में अंतर जो है आप सभी विद्यार्थी समझ गए होंगे कि इसमें दोनों में क्या अंतर है। तो यह दो अंतर जो है हमेशा बोर्ड के पेपर में पूछा जाता है, निस्तापन तथा भर्जन में क्या अंतर है। तो इस अंतर को जो है आप सभी विद्यार्थी इसको याद रख लीजिएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित पर टिप्पणी दीजिए। अब यहाँ पे टिप्पणी देना है, कार्बनिक यौगिक में ऑक्सीकरण अभिक्रिया क्या है। तो ऑक्सीकरण अभिक्रिया किसे कहते हैं? ऑक्सीजन के ग्रहण तथा हाइड्रोजन के त्यागने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? ऑक्सीकरण कहते हैं। इसके लिए क्षारी K M N O four plus उष्मा तथा अम्ली जो है K two C R two O O seven plus उष्मा में प्रयोग करते हैं। तो ध्यान दीजिए, ऑक्सीकरण क्या है, जिसमें ऑक्सीजन का ग्रहण हो और हाइड्रोजन को क्या हो, त्यागने की प्रक्रिया ऑक्सीकरण कहलाता है। जैसे यहाँ पर देख सकते हैं एथिल एल्कोहल है, जब इसका ऑक्सीकरण कराया जा रहा है किसके उपस्थिति में, पोटेशियम परमैंगनेट तथा उष्मा है, और ये पोटेशियम डाइक्रोमेट धन उष्मा है। यहाँ पे क्या बना है, एसिटिक अम्ल बना है, उसके साथ जो है क्या बना है, जल बना है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, ऑक्सीजन का संयोग हो रहा है और हाइड्रोजन का क्या हो रहा है, त्याग हो रहा है। अगला प्रश्न देख सकते हैं, सजाती श्रेणी। ये भी प्रश्न कई सालों के बोर्ड में पूछा गया। सजाती श्रेणी, सजाती श्रेणी क्या है, कार्बनिक यौगिक की ऐसी श्रेणी जिसमें दो निकटवर्ती सदस्यों के अणुसूत्रों में सी एच टू का अंतर होता है, सजाती श्रेणी कहलाते हैं। मतलब दो ऐसे सदस्य लेंगे जिसमें का अंतर सी एच टू अंतर आना चाहिए। जैसे सी एच फोर में सी टू एच फोर, यहाँ से इसमें जब इसको घटाएंगे तो दो कार्बन में से एक कार्बन घटेगा तो एक कार्बन बचेगा, हाइड्रोजन चार है, चार है, और यहाँ पे जो है, यहाँ पे ध्यान दीजिए, यहाँ पर छः रहेगा, क्या रहेगा, छः रहेगा, छः, छः में से चार घटेगा तो क्या बचेगा, दो बचेगा। यहाँ सी टू एच सिक्स रहेगा। अगला देखेंगे C H three O H में से C two H five O H को घटाएंगे तो ओ एच से ओ एच खत्म, यहाँ पे दो कार्बन में से एक कार्बन घटेगा तो एक कार्बन बचेगा, पांच हाइड्रोजन में से तीन हाइड्रोजन निकल जाएगा, दो हाइड्रोजन बचेगा। मतलब दो ऐसे जो है निकटवर्ती सदस्य लेंगे जिसमें दोनों का अगर अंतर किया जाएगा तो सी एच टू का अंतर होना चाहिए। आगे देख सकते हैं अगला प्रश्न क्या है, साबुन का अपमार्जक निर्मलीकरण अभिक्रिया। यह भी प्रश्न बहुत ही आईएमपी है, हर साल के पेपर में पूछा जाता है। साबुन का स्वच्छीकरण या निर्मलीकरण अभिक्रिया क्या है। साबुन का स्वच्छीकरण अभिक्रिया क्या है, मैल जो होते हैं वह तैली होते हैं, जल विरागी सीरा तेल में घुल जाता है और जल रागी सीरा चारों तरफ पानी में घिर जाता है, इससे मिसेल का संरचना बन जाती है। मिसेल कैसे बनता है, तो मैल जो होते हैं तैली होते हैं, जल विरागी सीरा तेल में घुल जाता है और जल रागी सीरा चारों तरफ पानी में क्या होते हैं, घिर जाते हैं, जिससे मिसेल की संरचना बनता है। साबुन का मिसेल मैल को पानी में घुलाने में क्या करता है, मदद करता है और कपड़े साफ हो जाते हैं। यही साबुन का स्वच्छीकरण अभिक्रिया है। तो ये साबुन का स्वच्छीकरण अभिक्रिया का एक ग्राफ खींचा गया, देख सकते हैं। जब यहाँ पर सोडियम धनायन देख सकते हैं, सोडियम धनायन इसमें रहते हैं और ये जो है कपड़े को क्या करते हैं, साफ करते हैं। ये साबुन की क्रिया जो है यह स्वच्छीकरण अभिक्रिया का ग्राफ है। तो अगला प्रश्न देख सकते हैं, एथेनॉल का चार रासायनिक अभिक्रिया का समीकरण लिखिए और इनके उपयोग भी लिखिए। तो एथेनॉल का चार रासायनिक अभिक्रिया कौन कौन से हैं। पहला रासायनिक अभिक्रिया क्या है, सोडियम से क्रिया। जब एथेनॉल को सोडियम से क्रिया कराया जाता है तो क्या बनता है, सोडियम एथानॉक्साइड तथा हाइड्रोजन गैस बनता है। अब यहाँ पे जो सूत्र देख रहे हैं, यह जो किसका सूत्र है, तो यहाँ पर जो है एथेनॉल है। एथेनॉल मतलब मेथिल एथिल एल्कोहल उसको कहा जाता है, जो शराब के रूप में प्रयोग करते हैं, और यहाँ सोडियम से क्रिया करता है तो क्या बना है, सोडियम एथानॉक्साइड और हाइड्रोजन गैस बना है।
अगला देख सकते हैं सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल से क्रिया। जब एथेनॉल को सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल से उपस्थित में गर्म किया जाता है तो एथेन तथा जल बनता है। C H three C H two O H है और यह H two S O four के उपस्थित में गर्म किया गया है तो यहाँ पर क्या बना है, एथेन बना है। C two H two C two H four, ध्यान देंगे यहाँ पे क्या बना, C two H C H two double bond C H two, यह जो है एथिलीन, याद रखेंगे एथेन नहीं बनेगा, यहाँ पर एथिलीन बनेगा। क्या बनेगा, एथिलीन, एथिलीन बनता है। तो समझ में आ गया होगा, यह बना है एथिलीन और क्या बना है, जल बना है। अगला जो देख सकते हैं रिएक्शन क्या है, एस्टिक अम्ल से क्रिया। जब एथिल एल्कोहल को एस्टिक अम्ल से क्रिया कराया जाता है तो एस्टर तथा जल बनता है। इस अभिक्रिया को एस्टरीकरण अभिक्रिया भी कहा जाता है। अब यहाँ एथिल एल्कोहल और एस्टिक अम्ल से गर्म करेंगे तो यह बनेगा एस्टर बनेगा और जल बनेगा। इस अभिक्रिया को क्या कहा जाता है, एस्टरीकरण अभिक्रिया कहते हैं। अमोनिया से क्रिया, जब एथिल एल्कोहल को अमोनिया से क्रिया कराया जाता है तो एथिल एमीन तथा जल बनता है। यह एथिल एल्कोहल हो गया और अमोनिया से क्रिया किया गया तो एथिल एमीन बना और जल बना। अब एथिल एल्कोहल का उपयोग कहाँ करते हैं, तो एथिल एल्कोहल का उपयोग ईथर, क्लोरोफार्म, सुगंधित पदार्थ बनाने में प्रयोग किया जाता है। एथिल एल्कोहल का उपयोग नशीली पदार्थ के रूप में होता है, मतलब एथिल एल्कोहल मतलब शराब के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। तो आप सभी विद्यार्थी आज का ये महत्वपूर्ण प्रश्न कैसा लगा आप सभी विद्यार्थी जरूर कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पे यदि आप पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, वीडियो को अपने सभी दोस्तों के पास शेयर जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं अब अगले भाग में, तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।